और दो ही महने इसको इस्तेमाल करने से आप देख पाएंगे कि आपका टेस्टोस्टोन हर्मोन का लेवल काफी हद तक बढ़ चुका है नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों से टेस्टोस्टोन हर्मोन की लेवल को बढ़ाने के लिए एक होमेपतिक कॉम्बिनेशन मैं आप लोगों बताऊंगा जो कि 5 होमेपतिक मेडिसिन्स की मदद से बनाई जाएगी इस कॉम्बिनेशन को अगर आप सही तरीके से जैसे मैं आपको बताता हूँ अगर आप इसको 2 मेहना इस्तेमाल कर लेंगे तो आपका टेस्टोस्टोन हर्मोन का लेवल काफी हद तक बढ़ जाएगा दोस्तों टेस्टोस्टोन हर्मोन क्या होता है इसका इंपोर्टेंस क्या है लाइफ में अगर इसका level कम हो जाता है तो क्या impact गिरता है किसी पूरुस का अंदर तो इन तमाम बातों का उपर हमने एक separate video अल्रेडी बना रखा अगर आपको ये बाते जानना है तो आप वो वीडियो को देख सकते है लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग सिर्फ ये जानने वाले है कि testosterone hormone का level को बढ़ाने के लिए हमिपतिक formula क्या है कौन-कौन सी medicines की मदद से हम लोग testosterone hormone की जो combination उसको बना सकते है और उसको इसको इस्तमाल करके कैसे हम अपना testosterone hormone का level को बढ़ा सकते और वो भी दो मेने की अंदर सिर्वी दोस्तों मैं आगे बढ़ने से पहले एक दो लाइन बोलना चाहूंगा कि testosterone hormone का क्या importance है दोस्तों testosterone hormone वो hormone है ये basically पूरुषों के अंदर काम करती है ये hormone एक पूरुष को पूरुष बनाने के लिए साहिक रोल प्ले करता है इसी hormone का कारण से एक male का primary and secondary character develop होता है उसका link में विकास होना सुरू होता है उसका endocose का size बढ़ना सुरू होता है उसको यौन इच्छा होना सुरू होता है तो ये तमाम चीजे तभी होता है जब testosterone hormone हमारा सरीड में बढ़ना सुरू होता है एक बच्चे का अंदर testosterone hormone का level आइस्ता इस्ता 12 साल के बाद जब बढ़ना सुरू होता है तभी ये चीजे हो पाता है तो दोस्तो मैं आपको एक line में ये समझा दिया कि ये hormone कितना important है और क्या important role play करती है एक पूरूस की life में testosterone hormone की level को जानने के लिए हम लोग एक blood test कराते है blood test से हम लोग ये पता कर सकते है कि आपका अंदर testosterone hormone का level कम है या नहीं और यदि आपका उमर 20 से 45 वर्स का भीतर है और आपका testosterone hormone का रिपोर्ट आया है वह अगर 400 nanogram पर decilator से नीचे है तो वहां पर बेसक आपको testosterone deficiency है और उसके लिए आपको अपना medicine आपको लेकर आना है दोस्तों इस formula को बनाने के लिए आपको पांच हुमिपतिक medicine लेकर आना है market से दोस्तों मैं medicines का नाम बोल देता हूं और side में लिग भी देता हूं आप note down कर लीजे तो इस combination को बनाने के लिए जो medicines आपको लेकर आना है उसका नाम कुछ इस प्रकार है डामियाना 6CH, ट्रेबुलस टेश्टस 6CH, आर्निका 6CH, जिंसिंग 6CH, और कोनियम मैकुलेटम 6CH ये 5 medicine आपको 6CH पोटेंसी में लेकर आना है और 10-10 ml की डॉक्टर रेकबेक की लेकर आना है और जब आप medicine पर्चेस करने के लिए जाएगा तो सौपकीपर को आप कहिएगा कि मुझे एक 50 या 100 ml का खाली container दे दीजे और उस container में आप ये 5-5 medicine पूरी की पूरी आप डाल दीजे और उस bottle को अच्छी तरह से आप सेख करके हिला के उसको आप रख दीजे तो ये आपका बन गया testosterone hormone का हमोपतिक combination और इस combination को आपको कुछ इस प्रकार से इस्तमाल करना है इसका 5-5 बूंद आपको सुभे, दोफे और शाम, दिन में 3 टाइम आपको इस्तमाल करना पड़ेगा पांच-5 बूंद, दो चम्मच पानी के साथ मिला के आपको पिना पड़ेगा खाली पेड़ आपको लेना है, एम्टी स्टमाक आपको लेना है, हर दिल लेना है, एव्री डै आपको लेना है कि आप फिल कर पाएंगे, कि आपका अंदर जो प्रॉब्लम सो रहा था, लो टेस्टरस्टरों के कारण से, वो प्रॉब्लम में काफी हद तक कमी आ चुका है, ये कॉम्बिनेशन मैंने बहुत पेसरेंट का उपर आजमाए है, बहुत पेसरेंट का उपर हमने आजमा के दे को इस्तमाल करने के बावजुद भी, अगर आपको कोई फायदा नहीं हो रहा है, अगर आपको कोई भी इंप्रॉब्लमेंट नहीं हो रहा है, ये इंप्रॉब्लमेंट बहुत कम हो रहा है, तो इसका अर्थ आप ये निकाल सकते हैं, कि आपका प्रॉब्लम की जो गहराई है जो root cause है वो काफी गहराई तक पहुँच गया है और इसके लिए आपको कहीं और नहीं जाना है होमेपाथी treatment ही करना है लेकिन होमेपाथी में होमेपाथी की constitutional treatment आपको करना पड़ेगा तो constitutional treatment के लिए आपको किसी कच्छी classical MD होमेपाथ के पास जाकर उनके सामने पूरा case taking देकर ही आपको अपना इलाज स्टार्ट करना पड़ेगा तो बेसक आप इस combination को पहले स्टार्ट करके आप देख सकते है इसमें chances 70% है कि आपका testosterone hormone का level इसी से बढ़ जाए और यदि आपका testosterone hormone का level नहीं बढ़ रहा है इससे तो इसमें आपको चिंता करने की कोई दरकार नहीं है आप किसी कच्छी classical doctor के पास जाकर जो classical होमेपाथी practice करता है उसके पास जाकर case taking देके constitutional treatment आप स्टार्ट करा लीजे आपका problem solve हो जाएगा और यदि आपको यह जानना है कि होमोपती में constitutional treatment का result कैसे आता है परिणाम कैसे आता है तो इसके लिए भी आपको कहीं और जाने की दरकार नहीं है अगर आप हमारा ही वीडियो उठा उठा कर देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि constitutional treatment से कैसा परिणाम आता है हमा आपको की अंदर होमोपती को लेकर जागरुकता फैले उन वीडियो को अगर आप देखेंगे या कमेनिटी में पेसरेंट का picture डालता हूँ प्रॉब्लम का या जो फीडबैक डालता हूँ पेसरेंट का उसे अगर आप देखेंगे तो आपको भरोसा हो जाएगा कि classical होमोप आपको का या बभरोसा हो जालता हूँ